स्वागत है आपका technicalsarthi यूट्यूब चैनल में। आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि e shram card को घर बैठे कैसे बना सकते हैं। e shram card पर गवर्नमेंट काफ़ी सारी योजनाओं का लाभ आगे आने वाले समय में देने वाली है। e shram card को बनाते ही आपको एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जारी कर दिया जाता है। साथ ही इस कार्ड के साथ आपका Bank account भी लिंक कर दिया जाता है ताकि सभी योजनाओं का पैसा सीधे आपके Bank account में आ सके। e shram card बनाने के लिए आपको सबसे पहले गूगल क्रोम ऐप को ओपन कर लेना है। e shram card बनाने के लिए हमें सबसे पहले सर्च बॉक्स में ई श्रम लिख के सर्च कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सबसे पहले वाले ऑप्शन पर ही क्लिक कर लेना है। e shram पोर्टल का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डायरेक्ट इस पोर्टल पर आ सकते हैं। यहाँ पर e shram card बनाने के लिए हमें सबसे पहले रजिस्टर्ड ऑन ई श्रम पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सबसे पहले अपना फ़ोन नंबर एंटर कर देना है जो हमारे आधार कार्ड से लिंक है। उसके बाद हमें यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर कर देना है। यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर करने के बाद हमें सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर ओटीपी एंटर करने का एक ऑप्शन मिल जाएगा। जो भी हमारे फ़ोन पर ओटीपी प्राप्त हुआ है उसे यहाँ पर हमें फिल कर देना है। यहाँ पर ओटीपी फिल करने के बाद हमें सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें Aadhaar number एंटर कर देना है। यहाँ पर Aadhaar number एंटर करने के बाद हमें ओटीपी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद हमें यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर कर देना है। यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर करने के बाद हमें I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर प्रोसेसिंग में कुछ टाइम ले सकता है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें ओटीपी एंटर कर देना है। जो भी इस नंबर पर हमें ओटीपी प्राप्त होगा उस ओटीपी को यहाँ पर हमें लिख देना है। यहाँ पर ओटीपी लिखने के बाद हमें वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपनी डिटेल्स चेक कर लेना है। जो भी डिटेल्स हैं वो सारी की सारी आधार कार्ड से रिलेटेड हैं। यहाँ पर हमें I agree वाले चेकबॉक्स पे क्लिक करना है और continue to enter other details वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना पर्सनल डिटेल्स फिल कर देना है। यहाँ पर हमें अपना ईमेल एड्रेस एंटर कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर मैरिटल स्टेटस अपडेट कर देना है। यहाँ पर हमारा नेवर मैरिड, तो नेवर मैरिड सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हमें फादर्स नेम एंटर कर देना है। यहाँ पर हमें अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद हमें हमारा यहाँ पर ब्लड ग्रुप सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद नीचे यहाँ पर हमें अपने नॉमिनी की डिटेल्स एंटर कर देना है। जिसे भी आप अपना नॉमिनी बनाना चाहते हैं उसका डिटेल्स यहाँ पर एंटर कर देना है। यहाँ पर नॉमिनी की डिटेल्स एंटर करने के बाद हमें सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यह कुछ टाइम प्रोसेसिंग में लेगा। उसके बाद हमारे सामने अपना एड्रेस का जो टैब है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर सबसे पहले हमें यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद हमें यहाँ पर अपना करंट एड्रेस लिख देना है।
इसके बाद नीचे एक ऑप्शन आ रहा है स्टेइंग एट करंट लोकेशन, यानी कि आप इस लोकेशन पे कितने टाइम से हैं। तो यहाँ पर आप मोर देन 25 ईयर्स से हैं तो यहाँ पर आप मोर देन 25 ईयर्स सेलेक्ट कर लेंगे। अपना परमानेंट एड्रेस भी एंटर कर देना है। यहाँ पर एड्रेस फिल करने के बाद हमें सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स और मंथली इनकम स्लैब सेलेक्ट करने के बाद हमें सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यदि आपके पास अभी अपना डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यह कुछ टाइम प्रोसेसिंग में लेगा। उसके बाद हमारे सामने अपना ऑक्यूपेशन एंड स्किल वाला ऑप्शन आ जाएगा।
दोस्तों, यदि आपको नहीं पता कि आपका जो स्किल है उसका कोड क्या है तो अपना कोड पता करने के लिए हमें यहाँ पर क्लिक here वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जितना भी ऑक्यूपेशन या स्किल का टाइप है, यानी कि आप कारपेंटर हैं या फिर आप किस प्रकार का काम करते हैं, रेडी लगाते हैं या एग्रीकल्चर से रिलेटेड आपका काम है, तो वो सारा यहाँ पर आपका शो हो जाएगा।
इस सीट में से अपना स्किल का नाम देखने के बाद हमें वापस इस साइट पर आके अपना स्किल का नाम लिख देना है। यहाँ पर आपको अपना वर्क एक्सपीरियंस सेलेक्ट कर लेना है और यदि आपके पास अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो अभी आप इसे छोड़ दीजिए। यहाँ पर यदि आपने किसी प्रकार की स्किल ले रखी है तो यहाँ पर हमें सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर यदि आपको स्किल चाहिए तो उसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद
हमें यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने Bank account की डिटेल्स ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर हमें अपना Bank account का डिटेल्स वेरीफाई कर देना है, यानी कि फिल करके वेरीफाई कर लेना है।
यहाँ पर आईएफएससी कोड एंटर करने के बाद सर्च वाले बटन पर क्लिक कर देना है। बैंक का नाम और बैंक का एड्रेस अपने आप आ जाएगा।
यहाँ पर बैंक की डिटेल्स फिल करने के बाद हमें सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यह कुछ टाइम
इसके बाद यहाँ पर हमारे सामने जो फॉर्म हमने फिल किया था वो सारी डिटेल्स हमारे सामने आ जाएंगी। यहाँ पर हमें अपनी सारी डिटेल्स चेक कर लेनी है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है।
यहाँ पर I understand वाले ऑप्शन पर टिक मार्क लगा देना है और उसके बाद हमें सबमिट कर देना है।
जैसे ही हम यहाँ पर सबमिट करेंगे, यह कुछ टाइम प्रोसेसिंग में ले सकता है। उसके बाद आप देखेंगे कि हमारा जो, इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो e shram card है वह बन गया है। जो registration प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गई है।
यहाँ पर डाउनलोड यूएएन कार्ड पर क्लिक करके अपने e shram card को डाउनलोड कर लेंगे।
यहाँ पर जो हमारा e shram card डाउनलोड हुआ है उस पर क्लिक करके मैं आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से आपका e shram card देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा e shram card कुछ इस प्रकार का हमें देखने को मिलेगा। दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप भी अपना e shram card घर बैठे बना सकते हैं। दोस्तों video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.